आज हम कुछ Compounds का Oxidation Number calculate करेंगे तो ध्यान से समझेगा कुछ Importance Compound हम लेते हैं और उस Importance Compound का क्या calculate करते हैं? Oxidation Number calculate करते हैं तो ध्यान से समझेगा Oxidation Number of Sum Important Compound Compounds तो हम कुछ Compounds का क्या ग्याद करेंगे? Oxidation Number ग्याद करेंगे तो हम पिछले लेक्चर में देखे हैं Rules of Calculating Oxidation Number में उसमें ये बताया था कि किसी Compounds में जितने भी Elements होते हैं सभी Elements का Sum of Zero के इक्कल होता है किसी भी Elements में किसी भी Compounds में जितने Elements होते हैं सभी Elements का जो योग होता है वो Zero के बराबर होता अगर वो Compound के उपर कोई Charge नहीं है तो लेकिन अगर किसी Compounds के उपर Charge उपस्तित होता है तो उस Compounds में जितने भी Elements होते हैं उस Elements का बीच गड़ती योग उस Charge के इक्कल होता है तो कुछ Compounds हम लेते हैं और उस Compounds का आक्षिदेसर नंबर केल्कुलेट करते हैं तो जैसे हम Compounds लेते हैं HNO3 HNO3 है Compounds जिसका नाम Nitric Acid है इसका नाम क्या है Nitric Acid तो यह जो Nitric Acid है Nitric Acid में Nitrogen का आक्षिदेसर नंबर ग्याद करना है तो हमने रूल क्या बता है किसी भी Compounds में उपस्तित पड़ते हैं कि एलिमेंटों का जो योग होता हो किसके वरावर होता है जिरो के वरावर होता है तो यहां से आपको Nitrogen का आक्षिदेसर नंबर निकालना है और यह बात यह भी किसी भी Compounds में जो elements होता है गर उसका आक्षिदेसर नंबर फाइंड आउट करना है तो जो elements होता उसको आप variable कोई भी मान सकते X, Y, Z, A, B, C, D कुछ भी मान देते हैं इसके बाद उसका आक्षिदेसर नंबर ग्याद करते हैं तो यहां से Nitric Acid में आपको Nitrogen का आक्षिदेसर नंबर ग्याद करना है तो Nitrogen को मान लीजे X तो यहां से Hydrogen है Hydrogen का जो आक्षिदेसर नंबर होता वो plus 1 होता आप पहले पढ़ चुके हैं Nitrogen आप मान यह X इसके बाद जो Oxygen होता Oxygen Oxygen जो होता Oxygen के उपर minus 2 का चार्ज होता तो यहां से Oxygen का आक्षिदेसर नंबर कितना होगा minus 2 लेकिन कितने Oxygen है तीन Oxygen 3 into क्या हो जाएगा minus 2 inohok अपका क्या मिलेगा 0 मिलेगा यहां से आप देखेगा sorry यहां से positive होगा आपका तो यहां से आपका क्या 3 दुनी यहां पे multiply करेंक कितना मिलेगा 6 मिलेगा minus 6 इसके बाद यहां पे क्या मिलेगा plus 5 एकोल कि अपका 0 5 होता है, इसी परकार कुछ Compounds और मानते हैं, जैसे हमारा Compounds है H, S, O, 3 पे माइनस अंका चाहरज ठीक, इसको बोलते है Bisulfide Ion ये कौँसा आइन है? इसका नाम है Bisulfide आइन ठीक, ये जो Bisulfide Ion इस Bisulfide Ion में Sulfur का आपको Oxidation Number Calculate करना है तो ये रूल लगाएंगे Hydrogen का आपको पता Hydrogen का Oxidation Number पलस उन का होता, Sulfur का निकालना Sulfur को मानू X, इसके बार यहां से जो Oxygen है, 3 Oxygen है और आपको पता एक Oxygen पे-2 का चाहरज एक्कुल क्या होगा आपका माइनस उन क्योंकि किसी की इस Compounds के उपर चार्ज कितना है आपका Minus 1, तो मैंने बताया था उस Compounds में जितने भी Elements होते हैं, उनका जो योग होता उस Compounds पे उपस्तित चार्ज केकुल होता है हमने चार्ज केकुल किया, आप यहां से Calculate करेंगे, तो यहां से मिलेगा आपको X plus यहां से क्या मिलेगा, Minus 6 इसके बाद यह Plus का 1 इस जिकुल क्या मिलेगा आपका Minus का 1, तो यहां से आप Calculate करेंगे X value जो आई कि आपकी यहां से क्या मिल जाएगा, Minus का 5, और दर जाएगा आपका Plus का 5, 5 में से जाएगा कितना 4, यहां से जो आपका Sulfur है Sulfur का यहां पर आक्षिरेसर नमबर कितना मिलेगा, 4 मिलेगा इसी परकार कुछ दूसरे Compound जैसे आपका, KM 4, K M, N, O 4, इसको हम बोलते हैं Potassium per Magnet क्या बोलते हैं इसको Potassium पर Magnet बोलते हैं, ठीक यह जो Potassium per Magnet है, Potassium per Magnet में आपको किसका Oxidation Number Find Out करना है, Magnees का Oxidation Number Find Out करना है तो यहां से आपको पता है जो Potassium होगा, Potassium का Oxidation Number Plus One होता है क्योंकि यह आपका First Group में Present होता है, तुम्हें बताया था First Group में जितने भी Elements होते हैं सभी Elements का जो Oxidation Number होता हो कितना होता है, प्लस का One मेंगनीज का निकालना मेंगनीज का महानो X और Oxygen है, Oxygen 4 Molecule एक Oxygen पर माइनस 2 का चार्ज इक्वल का आपका 0 तो यहां से कितना हैगा 4 to 8, 8 में से आपका प्लस का One जाएगा, तो कितना मिलेगा एक्स बराबर आपका प्लस का Seven तो यहां पर जो मेंगनीज मेंगनीज का चार्ज रसन निमर कितना हैगा प्लस का Seven आएगा या फिर कुछ Compounds ऐसे दूसरे ले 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 जैसे आपका K4 Fe Cn6 अब K4 Fe Cn6 Potassium Ferocyanide इसमें आपसे कहा जाएगर आपका पता है यहां पर Potassium है Potassium 1 Potassium प्लस 1 का चार्ज 4 Potassium में कितना होगा 4 का चार्ज होगा आपका Iron का मानिए X इसके बाद प्लस यहां पर आप देख रहे हैं यह जो Cyanide यह Cyanide Iron होता Cyanide Iron मैं Radicals में बताया था तो यह कौन सा Radical Cyanide Radical इस Cyanide Radical के उपर minus 1 का चार्ज होता है तो कितने Cyanide के मालीकूल 6 मालीकूल है और सभी के उपर कितने का चार्ज होता minus 1 का चार्ज इककल के बराबर होगा आपका 0 के बराबर होगा तो यहां से आप calculate करेंगे यहां से कितना मिलेगा minus 6 और plus 4 यहां से आप X की value find out करोगे तो कितना मिलेगा आपका plus 2 तो यहां पे जो आपका iron है iron का आक्सिदेसर नमबर plus 2 अरथात यहां से जो potassium ferocyanide है potassium ferocyanide में जो Fe है Fe यह ferus अरथात ferus के farm में है किस farm में? ferus के farm में है तो यहां से कुछ compounds हैं जितका हमने आक्सिदेसर नमबर calculate किया तो यहां से यह मिला लेकिन कुछ compounds ऐसे होते जिसका आक्सिदेसर नमबर calculate करने पर वो गलत आता है तो वहां से उस compound का जो आक्सिदेसर नमबर आता है वो average करके आता तो वो कैसे हम calculate करते हैं समझेगा तो कुछ गंपाउंड ऐसे होते हैं जिसका आपका आक्सीडेसर नंबर कल्कुलेट करेंगे तो आपका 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 अपनाकर उसका जो है कल्कुलेट करते हैं तो जैसे हमारे पास कंपाउंड्स है H2SO5 H2SO5 जिसका नाम कैरोज एसिड है इसका नाम क्या है कैरोज एसिड कैरोज एसिड यह जो कैरोज एसिड है कैरोज एसिड वे आपका सेलफर का आक्सीडेसर नंबर कल्कुलेट करना है तो नार्मली अगर रूल के क्वाडिक सेलफर का आक्सीडेसर नंबर कल्कुलेट करेंगे कितना हैगा तो यहां से आपका मानी X और हाइडोजन आपका दो मालीकूल देहां पर प्लस टू होगा आपका आक्सीजन पांच मालीकूल है और एक आक्सन पर माइनस टू का चार् एक नार्म 6 प्लस 6 का सो करता है लेकिन यहां पर आप अक्सीर समस्कार सेलफर का एट आया जो कि इसपसे माशन नंबर एट नहीं होगा तो सहीं क्या होगा उसको हम कैसे करतें उसको कैसे हम जानते हैं तो उस इस स्ट्ट्चर बनाते हैं श्ट्रृ selbst में जो जिसीலीमेंट का oxygen number calculate करना होता हुश को आराम से calculate करते हैं तो यहां से structure बनाएंगे आपका हाईड्रोजन यहां से आपका हाईड्रोजन ठीक तो यहां से हम देखते हैं जो आपका H2SO5 है, H2SO5 का structure यूँ आता है, अभी इस structure में आपको क्या find करना है, sulfur का oxidation number find करना है, तो sulfur का oxidation number कैसे find होगा, ध्यान से समझेगा, आप यहाँ पे देखिए जो sulfur है, sulfur hydrogen से banded है, यहाँ से oxygen से banded, यहाँ oxygen से banded और यहाँ भी oxygen से banded है, तो यहाँ पे जो आपका sulfur hydrogen और sulfur में देखें, तो जो sulfur होता, hydrogen की तुलना में more electron negative होता, तो sulfur क्या करेगा, यहाँ से hydrogen लेगा, इसके उपर कितने का charge आएगा, एक का charge यहाँ से 1, 2, 2, 4, 6 charge आगे आपका, 2 यहाँ से, 2, 2, 4, और 1, 5, और 1, 6, तो यहाँ पे जो sulfur होगा, sulfur का oxidation number कि 6 मिलेगा, और यहाँ पे आप देखिए, जो यह oxygen है, यह दोनो oxygen यह per oxide linkage है, per oxide linkage है, ठीक, तो यहाँ से, यह जो आपका sulfur है, sulfur का, अगर हम structure बना के देखें, तो जो sulfur है, sulfur का oxidation number कितना हैगा, आपका, 6 आएगा, लेकिन अगर इसको general way से find out करें, general way से इसका calculation करेंगे, तो sulfur का oxidation जैसन नमबर कितना हैगा, प्लस का 8 आएगा, जो की गलत है, तो यहाँ से, हमने कहरो, जैसिट में sulfur का oxidation नमबर calculate किया, इसके बाद हमारे पास, दूसरा compounds है, H2, S2O8, दूसरा compound rate लेते हैं, S2, S2O8, यह जो H2, S2O8 है, इसको हम Marcel's Acid बोलते हैं, कौन से Acid बोलते हैं, Marcel's Acid बोलते हैं, Marcel's Acid, यह आपका Marcel's Acid में आपका sulfur का oxidation नमबर calculate करना है, तो कैसे calculate होगा, ध्यान से समझेगा, तो सबसे पहले है, सलफर का हम क्या गयाद करते हैं, क्या बनाते हैं, structure बनाते हैं, तो sulfur का जब structure बनाएंगे, तो कैसे बनेगा, ध्यान से समझेगा, आपको पता होगा जो सल्फिोरी केसिड होता है क्या हो is एक फार्मूला का होता है इस टो एस ओफोर कंवा साफtv होग़िंजोगे इसमें क्या कर दें अगर सल्फिोरी केसिड का दो माली कुल हंता है निकल के देगा पार हाईडोजन किसी भी तरीके से सल्फूरिक एशिट के दो माले के उनको लेकर रिप्लेस कर दें तो जो आपका मिलेगा एशेट उस असीड को क्या हम बोलेंगे? Marshalls Acid बोलेंगे तो यहां से जब calculate करेंगे तो आपका आएगा H2, S2O8 तो हम दो Sulfuric Acid का structure बना ले इसके बाद उस दोनो Sulfuric Acid के structure से दो Hydrogen Anyhow हम क्या करते है, remove करते remove करने के बाद जो structure आपका find out होगा, वो Marshalls Acid का structure होगा, तो Sulfuric Acid का structure होता, वो क्या होता, दियान से समझेगा, मेरे ख्याल से आपको पता होगा, तो यहां से Hydrogen, Oxygen Sulfur फिर आपका Oxygen फिर Oxygen फिर यहां से आपका Oxygen, इसके बाद क्या आपका Hydrogen यह जो structure, यह structure Sulfuric Acid का है, किसका है Sulfuric Acid का structure है अब इस Sulfuric Acid का structure कितना Molecule Sulfuric Acid, दो Molecule Sulfuric Acid ले ले, इसके बाद उसमें से हम क्या करेंगे, दो Hydrogen किसी तरीके से निकाल देंगे जब दो Hydrogen किसी तरीके से निकालेंगे तो जो structure हमारा बनकर आएगा वो किसका होगा, हमार सल इसिट का structure होगा, तो यहां से एक Molecule Sulfuric Acid कावर बना ले, तो यहां से आपका, यह, फिर यहां से आपका Sulfur से दो आक्सन बांड़ेट, नीचे दो आक्सन बांड़ेट, इधर एक आक्सन बांड़ेट, इसके बाद यहां से एक आपका क्या? हाइडोजन, अब हमको करना क्या है? इससे दो हाइडोजन क्या करना? रिमूब करना है, तो हम क्या कर दे? दो हाइडोजन यहां से ही है, दोनों हाइडोजन को क्या कर दे? रिमूब कर दे, दो हाइडोजन को जब रिमूब करेंगे, तो जो आपका structure मिलेगा, kadhis cam structure मिलेगा Marshalls acid का, हमने क्या किया, यहां से 2 hydrogen हटा दिया 2 hydrogen हटा तो यहां से आपका क्या हुआ यह oxygen और यह oxygen ज़्यान से समझेगा यह oxygen और यह oxygen एक दूसरे से केसे band होगे per oxide per oxide linkage केसे क्या होगे बद गे तो यहां से यह जो आपका मिला structure यह किसका structure है यह आपका जो structure है यह मारसल सेशिट का structure है अगर इसमें देखें जो sulfur होगा sulfur का oxygenation नमर कितना होगा 6 होगा यहां पे देखिए यहां पे 2, 3, 4, 5, 6 तो यहां पे जो sulfur है sulfur का oxygenation नमर कितना मिला आपका 6 मिला और इस में देखिये इस में आपका 2, 3, 4, 5 और 13 यहां भी sulfur का अक्षिज्ज्ज्जरन दो कितना मिला आपका 6 मिला तो जोÚMARHzLs exit है, मार्शल्स exit में आपका जो sulfur है sulfur का अक्षिज्ज्ज्ज दो कितना होगा, आपका 6 होगा लेकिन अगर नार्मली इसको जैसे कैलकुलेशन हम करते हूं उसके एकवाडिंग कैलकुलेट करें तो कितना मिलेगा आपका सल्फर का अक्षिरसन नंबर देखिए आपका दो हाईडोजन इसके बाद सल्फर एक सल्फर का मानो एक्स दो सल्फर कितना होगा आपका टू एक्स इसके बाद पलस आठ माली क्यू लागसिन और एक माली क्यू लागसिन पर माइनस टू का चार्ज होगा इक कितना मिलेगा आपका जिरो मिलेगा इसके बाद अगर कैलकुलेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा A2 जा, minus 16 होगा minus 16 में इसे आपका 2 जाएगा minus का 14 मिलेगा यहांसे 2X minus 14 इकल क्या मिलेगा आपका 0 तो 2X empirical क्या मिल जाएगा plus का 14 X amalains came plus का 14 divide by कितना आपका 2 इसके बाद जब आपका आएगा X बラबर कितना आएगा plus का 7 तो यहां से जो आपका sulfur है sulfur का oxygen से नमबर यहां से कितना आ रहा plus का 7ार कितना रहा है यहां प्रे sulfur का oxygen से नमबर प्लस का 7 कैसा आया यहां से hydrogen हमने तो रखा sulfur एक molecule यहां पर दो माली कूल sulfur का तो 2X होगा यहां से हमने 8 molecule oxygen है एक oxygen पर minus 2 का charge तो 8 2 जा कितना हो गया 16 हो गया 16 माइनस 16 में से प्लस का 2 जाएगा तो कितना बचेगा आपका प्लस का 14 इसके बाद यहां से जब इसको इधर प्लेस करेंगे तो आपका 2 एक्स जुकल कितना मिल जाएगा आपका प्लस का 14 झाल्ट एक्सिक्षंपर निम्ब्सकतों होता है इस निम्ट कितना बयुत ही होता है लिचा, ही होगा तो यहां से भिषे इस हम पाउंट का स्पर गलच कर करते हैं तो हम क्या बना है यहां से स्ल्फर नबर किलिफलेट किया ठीक और और कुछ Compounds हमारे पास और है जैसे आपका CRO5 इसको भोलते हैं क्रोमियम प्राक्साइड यह आपका क्या है क्रोमियम प्राक्साइड यह क्रोमियम प्राक्साइड का structure क्या होगा इसमें chromium का आपको oxygen number calculate करना है तो ध्यान से समझेगा को सबसे पहले इसका हम क्या बनाते है structure बनाते हैं तो जो chromium प्राक्षाइड का structure होगा कैसे होगा ध्यान से समझेगा आपका chromium होगा इसके वाद oxygen यह से bonded होगा एक слово नया से यहां से जो इस्ट्रक्चर मिला यह आपका क्रोमियम प्राक्षाइट का इस्ट्रक्चर है और यहां से देखें तो यह आपका बटर फ्लाई स्ट्रक्चर का मिल रहा है किस इस्ट्रक्चर का मिल रहा है बटर फ्लाई सनचना का हो रहा है यह तितली के जैसा सनचना बना रहा अब इसमें आपको chromium काक्षिज़स नंबर calculate करना है तो कैसे calculate होगा ध्यान से समझेगा यहां से आपका chromium 2 बांड बना रहा है तो यहां से इस काक्षिज़स नंबर 1, 2, 3, 4, 5 तो chromium काक्षिज़स नंबर यहां से कितना हो रहा 6 हो रहा लेकिन अगर यहां से जनरल वे से calculate करें तो यहां से कितना मिलेगा chromium काक्षिज़स नंबर 5 मिलेगा तो यहां से यह आपका जो है यह कौन सा linkage है यह आपका पराक्षाइड linkage यहां भी पराक्षाइड linkage है यहां से आक्षिज़स नंबर कितना होगा इहांसे केतना होगा आपका-1 से जो की उसका आक्षिडेस नंबर केलिकुलेट करते हैं तो ये आपका next आपका compound सम लेते हैं Na2S2O3 अगला हमारा compound है Na2S2O3 तो देखेगा अपका अगला compound Na2S2O3 यहां से इस compound में आपको sulfur का आक्षिडेसन नंबर केलिकुलेट करना हैं, तो कैसे केलिकुलेट होगा ध्यान से समझेगा तो यहां से सबसे क्या पनाते हैं, इसका structure सबसे पहले यह आपका जो Na2S2O3 है इसका हम structure बनाते हैं structure बनाकर इस compound में sulfur का आक्षिडेसन नंबर केलिकुलेट करते हैं तो यहां से आपका सलफर है, सलफर यहां पे लिख दिया हमने, आकसिन यहां पे इसके बाद एक आकसिजन यहां पे लगा दिया हमने, इसके बाद यहां से हमने एक आकसिजन यहां पे लगा दिया, इसके बाद कितना मालेकूल सोडियम, दो मालेकूल सोडियम, एक सोडियम य एक sodium यहां पर लगा दिया तो यहां से आपका जो compounds मिला यह N82S2O3 का क्या है structure है और इस type का जो compounds होता है यह आइनिक compounds भी होता है सारी sulfur कितना है यहां पर sulfur दो sulfur है तो यहां पर क्या मिल जाएगा आपका एक sulfur और लगाना पड़ेगा तो यहां से आपका साइए यहां से क्या मिलेगा आपका sodium जाएगा यहां पर देखें तो यहां पर समझेगा जो sulfur है sulfur का क्यों नमबर कितना होगा यहां पर प्लस का 6 होगा यहां भी कितना होगा प्लस का 6 होगा तो यहां से जो NA2S2O3 है इस Compounds में क्या होगा जो Sulfur है Sulfur का Oxidation Numbers क्या होगा 6 होगा तो उनने क्या किया कुछ Compounds लिया उस Compounds का Oxidation Numbers Calculate किया और calculate करने के बाद देखा तो कुछ हमारे बास ऐसे compounds होते हैं जिनका हम oxidation number general way से calculate कर सकते हैं लेकिन कुछ compounds ऐसे होते हैं जिनका oxidation number general way से calculate नहीं कर सकते हैं उस elements का oxidation number calculate करने के लिए उस compounds का सबसे पहले क्या बनाते हैं? structure बनाते हैं structure बनाने के बाद उस compounds में जिस भी element का आपको oxidation number calculate करना होता, calculate करते हैं, इसके बाद हम क्या करते हैं, उसको आराम से देखते हैं.